दोस्तों, बिजनेस करने के लिए प्रोडक्ट्स बहुत है, इंडस्ट्रीज़ बहुत है, बस आपको उसमें अपने दिमाग को कैसे लगाकर अर्निंग करनी है यही मायने रखता है। कपड़ों की बात कर लें तो कपड़े में भी बहुत सारे क्षेत्र हैं। लेडीज़ के कपड़े, जेंट्स के कपड़े, डेली वेयर के कपड़े, स्पेशल ओकेजन पर पहनने वाले कपड़े, बच्चों के कपड़े, बहुत सारे फील्ड है। अगर खाने पीने की बात की जाए तो उसमें भी फास्ट फूड हो गया, मेन कोर्स हो गए, सीजनल फूड हो गए, बहुत सारे आइटम हैं। दोस्तों, बहुत सारे आइटम्स हैं जिनके क्षेत्र में आप आकर अपने को काफ़ी ग्रो कर सकते हैं। दोस्तों, उसी तरीके से एक क्षेत्र है जिसमें अगर आप अपनी किस्मत को आजमाते हैं, वहां आकर अपनी शुरुआत करते हैं तो बहुत जल्दी आपको तरक्की मिलेगी। खास बात तो यह है कि इस बिजनेस को शुरू करने के बाद ग्राहक यहां आकर आपसे रेट के लिए ज़्यादा मोलजोल नहीं करने वाले हैं। वो बस चाहते हैं कि वो जो प्रोडक्ट ले रहे हैं वो कंफर्टेबल है कि नहीं, वहाँ पर किसी तरीके का कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ वो नहीं करना चाहते हैं। इसके जितने भी मार्केट हैं सारे मार्केट काफ़ी धूमधाम से चल रहे हैं, धड़ल्ले से बिक रहे हैं। तो दोस्तों, आज मैं बात कर रहा हूँ बच्चों के कपड़ों के बारे में, उनके फैशन से रिलेटेड चीज़ों के बारे में। हालांकि इसके पीछे मैंने वीडियो बनाया है, लेकिन आज मैं इसको और खोल कर उसके होने वाले प्रॉफिट के बारे में आपसे बात करने वाला हूं। दोस्तों, जब गार्जियन अपने बच्चे को दुकान पर लेकर आते हैं तो उनको चीज़ पसंद आनी चाहिए। पचास रुपये बीस रुपये अगर वो मोलजोल कर लेते हैं तो वो अलग बात है, लेकिन वो ज़्यादातर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते हैं और किसी तरीके की बार्गेनिंग के लिए आपसे बहस नहीं करते हैं। फैब्रिक अगर उनको पसंद आ गया और वो कंफर्टेबल है, देखने में काफ़ी लुक्रेटिव है, अट्रैक्टिव है, तो वो प्रोडक्ट को ज़रूर ले लेंगे। बच्चों के फैशन के मामले में कोई ज़्यादा मोलजोल नहीं करता है, बस चीज़ उनको पसंद आनी चाहिए। आप अगर इस तरह के प्रोडक्ट की खरीदारी करना चाहते हैं तो आप या तो ऑफलाइन मार्केट में जाकर इसको अच्छे से पसंद करके मार्केट से एक बार में होलसेल में प्रोडक्ट को ला सकते हैं। बहुत सारे क्षेत्र हैं, सूरत हो गया, दिल्ली हो गया, कलकत्ता हो गया, इन सारे जगहों में जाकर आप वहां से सामान को ला सकते हैं। या अगर आप ऑनलाइन चाहते हैं तो W W W dot India mart dot com पर बहुत सारे डीलर्स आपको मिल जाएंगे। आप उनसे संपर्क कीजिए, ऑनलाइन कैटलॉग आपको प्राप्त हो जाएगा, पूरे दुकान के सीन को वो दिखा देंगे, पूरी स्ट्रेटजी समझा देंगे, आपके दुकान को खोलने में वो मदद करेंगे। दोस्तों, बहुत सारे आइटम्स आपको वहाँ मिलेंगे। छोटे छोटे बच्चों के कुर्ते मिलेंगे, पजामा मिलेंगे, sherwani, jeans, top, T shirt, बहुत सारी चीज़ें मिलेंगे। अगर लड़कियों की बात की जाए तो स्कर्ट, फ्रॉक, टॉप, छोटे छोटे जीन्स, डेनिम के आइटम्स, बहुत सारी चीज़ें आपको मिलेंगी। इसके अलावा सीजनल कपड़े भी वहाँ मिलेंगे। अगर ठंडे का मौसम है तो जैकेट्स हो गए, स्वेटर्स हो गए और छोटे छोटे गर्म आइटम्स मिलेंगे, टोपी हो गया, मोजा हो गया। लड़कियों के लिए भी आपको बहुत सारे आइटम्स मिलेंगे। गर्मी के सीज़न में अलग अलग कपड़े, बरसात के सीज़न के अलग अलग कपड़े। फैशन के क्षेत्र में इतना ज़्यादा स्कोप है कि मैं क्या बताऊं। बच्चों की जो आइटम्स होती हैं वो सौ रुपये में आपको अगर होलसेल में मिली है तो उसको तीन सौ रुपये में, साढ़े तीन सौ रुपये में बहुत आराम से बेच सकते हैं। अगर उतना भी ना तो दो सौ, ढाई सौ में तो बहुत आराम से बिकने वाला है। तो दोस्तों, इसके बारे में आपको ज़रूर सोचनी चाहिए। अब मैं आपको प्रॉफिट के बारे में बताता हूँ। पर प्रोडक्ट आपको सौ रुपये की बचत तो डेफिनेटली होने वाली है। ये डेढ़ सौ, दो सौ तक भी जाती है और कभी कभी तो ढाई सौ रुपये तक भी इसकी बचत चली जाती है। यानी एक आइटम बेच दीजिए, आपको दो सौ, ढाई सौ रुपये की बचत डेफिनेटली होने वाली है। इतना शानदार बिजनेस है ये। दोस्तों, अगर दिन भर में आप मात्र तीस कपड़े भी बेच देते हैं तो आपको डेढ़ सौ रुपये के हिसाब से साढ़े चार हज़ार रुपये एक दिन की अर्निंग होगी। कभी कभी अगर दो सौ रुपये, ढाई सौ रुपये के हिसाब से जोड़ा जाए तो ये अर्निंग तो डेली की काफ़ी ज़्यादा बढ़ने वाली है। छोटे छोटे बच्चों के कपड़े की दुकान को जिन्होंने भी खोला है वो काफ़ी तरक्की कर रहे हैं। पैंतालीस सौ रुपये रोज़ के हिसाब से एक लाख पैंतीस हज़ार प्रति महीने की कमाई आपकी होने वाली है शुरुआती दिनों से ही। आने वाले वक्त में अगर आप कपड़ों के सेलिंग की संख्या को बढ़ाने वाले हैं, जैसे 30 को आप नहीं बेचकर 60 और 100 सौ कपड़े एक दिन में बेच देते हैं, तो फिर आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आप प्रतिदिन कितना ज़्यादा कमाएंगे और प्रति महीना कितना ज़्यादा कमाएंगे। शुरुआत में अगर सेलिंग को 30 के जगह 15 भी कर दिया जाए तो भी आप 60-70 हज़ार रुपये हर महीने कमाएंगे, इसमें कोई डाउट नहीं है। काफ़ी खूबसूरत बिजनेस है, साफ सुथरा मार्जिन है इसके अंदर, और सबसे बड़ा तो ये है कि इसमें आप अपने आने वाले वक्त में रेंज को बढ़ा सकते हैं। बच्चों के छोटे छोटे खिलौनों को रख सकते हैं, बच्चों के ब्यूटी प्रोडक्ट्स रख सकते हैं, जैसे साबुन हो गया, तेल, क्रीम हो गया, पाउडर हो गया, और भी बहुत सारी चीज़ों को आप धीरे धीरे अपने दुकान में रेंज को बढ़ा सकते हैं। बिजनेस काफ़ी खूबसूरत है। अगर आप शुरुआत से ही पचास साठ हज़ार और एक लाख रुपए तक की अर्निंग करने वाले हैं तो इसके पीछे आपको दिमाग जरूर लगाना चाहिए। दोस्तों, एक बेहतरीन बिजनेस आइडिया के साथ मिलता हूँ अगली वीडियो में। ऑल द बेस्ट, जय हिंद।